हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल grahany garden blogs में। और आज मैं आपके लिए एक न्यू रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि अभी चल रहा है ठंडी का मौसम और ठंडी के मौसम की ये रेसिपी है, सो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाली है और बहुत ही जल्दी आप इसको सीखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं हम लोग आगे इस वीडियो में कि मैं आप लोगों को कौन सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो दोस्तों ये है हमारी chane ki bhaji जो कि अभी जस्ट ठंडी का मौसम लगा ही है और उसी समय में आती है ये चने की, ताज़ा chane ki bhaji. तो दोस्तों बहुत आसान है इसे बनाने के लिए, लेकिन सबके तरीके अलग-अलग है, इसलिए मेरा भी तरीका एकदम न्यू और यूनिक है। तो चलिए देखते हैं, हमने जो भाजी ली है इसके सारे डंठल हमें तोड़कर अलग कर देना है और साथ में इसे बनाना कैसे है। तो ये हमारी भाजी जो टूटी है उसे हमें एक तरफ कर लेना है। साथ में मैंने लिया है एक टमाटर और दो टमाटर भी ले सकते हैं, क्योंकि हम लोग जितना टमाटर डालेंगे उतनी हमारी टेस्टी भाजी बनने वाली है। साथ में हमने ली है लहसुन की एक गठान और चार से छः हरी मिर्ची और साथ में है इसमें खटाई है, क्योंकि ये आम की खटाई है और इसी खटाई से हमारी भाजी बनने वाली है टेस्टी। तो हमारी जो भाजी हमने तोड़कर रखी थी इसे लगभग दो पानी में हमें धुल लेना है, क्योंकि धुलने के बाद ही हमें बनाना है। उसका एक मेन कारण है कि अगर हम लोग chane ki bhaji तोड़ कर लाते हैं खेत से तो उसे हमें धुलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन ये मेरी मार्केट से लाई वाली भाजी है और मार्केट में तो आप जानते ही हैं कि किस प्रकार से बड़ी-बड़ी भाजी काट कर लाते हैं, उसमें पूरी रेता वगैरह रहती है। इसलिए मैंने इसे दो पानी से धुल कर चलनी में पानी छनने के लिए रख दिया। अब हम लोग चलते हैं गैस की तरफ। तो ये मैंने एक कुकर ले लिया है और कुकर में हमें इसमें डायरेक्ट बनाना है। तो इसमें आधी भाजी मैंने कुकर में डाल दी है और साथ में जो हमारे टमाटर है चार पीस काट के मैंने डाल दिए हैं। साथ में मिर्ची और जो हमने लहसुन छिला था उसमें से आधा लहसुन हमें इसमें डाल देना है और साथ में जो तीन से चार मेरी खटाई थी वो भी इसी में हमें ऐड कर देना है। और ऐड करने के बाद में लगभग तीन से चार सीटी मीडियम आंच पे हमें लगा देना है, क्योंकि गांव में तो इसी प्रकार बनाते हैं भपाकर, लेकिन वो न, मतलब जिस तरीके से उन लोग उबालते हैं या भपाते हैं वो तरीका हम लोग नहीं ऐड कर रहे हैं, क्योंकि अभी नया ज़माना है, नया समय है और जो गांव की जो चीज़ें मिलती है जैसे मिट्टी वाले बर्तन वो हमें नहीं मिल पाते हैं और उसका उपयोग हम लोग नहीं करते हैं, इसलिए आज हम लोग कुकर का उपयोग कर रहे हैं। तो आप ये देखिए मेरी तीन से चार सीटी होने के बाद में इसे ठंडा करने के लिए मैंने बाहर एक कटोरे में इसे निकाल लिया है। जब हमारी भाजी अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हमें मिक्सर के जार में इसे थोड़ा दरदरा टाइप का पीस लेना है और पीसने के बाद में फिर अब हम बनाने वाले हैं। तो ये मैंने एक चम्मच तेल डाल दिया है, साथ में इसमें जीरा डाल दिया और जीरे की मात्रा थोड़ा हमें ज़्यादा ही डालना है और लहसुन की भी मात्रा ज़्यादा ही डालना है, तभी हमारी भाजी बहुत टेस्टी लगने वाली है। तो ये जब मेरा जीरा और लहसुन अच्छे से लाल हो जाएगा उसके बाद में जो हमने भाजी पीस के रखी है उसे हमें इसमें ऐड करना है और साथ में मतलब बहुत कम हल्का सा हमें डालना है इसमें हल्दी, क्योंकि हल्दी से कलर तो नहीं आएगा भाजी में लेकिन टेस्ट ज़रूर आएगा। साथ में नमक हमारे स्वाद के अनुसार ही रहेगा। तो बस ये सारी चीज़ें हमें मिक्स अच्छे से कर लेना है। दोस्तों ये जो भाजी है ना, मतलब ये तरीका जो है ये गांव में बनाया जाता है, मतलब इस प्रकार का। लेकिन यहाँ तो बहुत लोग बहुत तरीके से दाल वगैरह बनाकर मतलब डालकर बनाते हैं, लेकिन मैंने सिंपल भाजी बताई है जो कि आप 10 मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दोस्तों आज की बहुत ही आसान रेसिपी है मेरी, क्योंकि आपने इसके पहले ऐसी भाजी कभी नहीं बनाई होंगी, तो आप ज़रूर एक बार बना कर ट्राई करना। Thank.